नमस्कार बच्चों, क्लास नाइन्थ Physics कंटिन्यू करते हैं। आज नेक्स्ट चैप्टर है हमारा work power and energy. Work means कार्य, पावर मीन्स सामर्थ्य एंड एनर्जी मीन्स ऊर्जा, यानी कार्य, सामर्थ्य और ऊर्जा, वर्क, पावर एंड एनर्जी, ये तीनों जो टर्म हैं एक दूसरे से रिलेटेड हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम वर्क की चर्चा करेंगे। वर्क मीन्स कार्य, जिसको आप काम भी कह देते हैं। यानी वर्क को अगर हमें डिफाइन करना है तो हम कैसे डिफाइन करेंगे? Work is defined as the product of force and displacement. यानी किसी ऑब्जेक्ट पर अगर आप बल लगाकर उस ऑब्जेक्ट को विस्थापित कर देते हैं, अगर किसी ऑब्जेक्ट पर, किसी वस्तु पर आप बल लगाकर उसको विस्थापित कर देते हैं तो कहा जाएगा आपने एक कार्य किया। यहाँ पे जो आपका विस्थापन है ये तीन प्रकार के हैं। विस्थापन जीरो भी हो सकता है, विस्थापन पॉजिटिव भी हो सकता है, विस्थापन निगेटिव भी हो सकता है। तो इसी के आधार पर वर्क के तीन टाइप्स हुए। वर्क भी आपका तीन प्रकार को हुआ, धनात्मक कार्य, ऋणात्मक कार्य और शून्य कार्य। Positive work, negative work and zero work. इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। तो यहाँ पे हमने वर्क की डिफिनीशन देखा। Work is defined as the product of force and displacement. Work is denoted by W. Work को हम डब्ल्यू से डिनोट करते हैं। अगर इसके यूनिट की बात करें तो वर्क की यूनिट क्या होती है? जूल, जो कि एनर्जी की भी यूनिट होती है। यहाँ पे नोटेशन फॉर्म में अगर आप लिखेंगे तो W बराबर F into D। W क्या है? वर्क, F क्या है? फोर्स, D क्या है? डिस्प्लेसमेंट। कहीं कहीं W is equal to F into S भी लिखते हैं, तो S वहां पे डिस्प्लेसमेंट है। हमने यहाँ पे स्मॉल d से डिस्प्लेसमेंट को दिखाया है। अगर आप चाहें तो स्मॉल s से भी डिस्प्लेसमेंट को दिखा सकते हैं। तो हमारे पास फार्मूला मिल गया क्या वर्क का, W is equal to F into D, force into displacement. ये वर्क जो है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट का जो रिलेशन यहाँ पे है वो एक स्ट्रेट लाइन पर अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा है और स्ट्रेट लाइन पर एक फोर्स लग रहा है विस्थापन की दिशा में, तो उसके लिए फार्मूला आपका वैलिड है, W is equal to F D।
अगर हम इसको व्यवहार में समझना चाहें, मान लीजिए कोई दीवार है, उस दीवार पर अगर आप बल लगा रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं, तो हो सकता है कि बल की दिशा में दीवार गिर जाए, तो कहा जाएगा पॉजिटिव वर्क। अगर आप फोर्स लगा रहे हैं और दीवार में कोई विस्थापन नहीं हो रहा है, दीवार डिस्प्लेस नहीं हो रही है, जो आपकी वाल है वो अपने स्थान पे फिक्स है, डिस्प्लेसमेंट नहीं होगी, तो कहा जाएगा कि जीरो वर्क। अगर दीवार आपके फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो गई तो कहा जाएगा नेगेटिव वर्क। अभी आगे इसको हम थीटा के एंगल से देखेंगे। अब यहाँ पे एक स्पेशल केस है। स्पेशल केस क्या है? When force act an angle theta then, यहाँ पे एक बॉक्स हमने रखा है, ये आपका कोई पाथ है, इस बॉक्स पर जो फोर्स है वो एक्स एक्सिस में ना लगकर एक थीटा एंगल पर काम कर रहा है। फोर्स क्या कर रहा है? थीटा एंगल पर काम कर रहा है। क्योंकि फोर्स थीटा एंगल पर काम कर रहा है तो इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक एक्स एक्सिस का एफ कॉस थीटा होगा, एक वाई एक्सिस का एफ साइन थीटा होगा। एफ कॉस थीटा और एफ साइन थीटा इसी एफ के दो कंपोनेंट हैं, एफ के दो भाग हैं। अगर आप इनको स्क्वायर करके जोड़ेंगे, एफ स्क्वायर और F square cos square theta plus F square sine square theta, तो आप देखेंगे sine square theta cos square theta बराबर वन हो जाएगा। एफ स्क्वायर आप कॉमन ले लेंगे तो एफ स्क्वायर बराबर एफ स्क्वायर मिलेगा। यानी F cos theta F sine theta का जो रिजल्टेंट है वो क्या है? एफ है, कैपिटल एफ। कैपिटल एफ क्या है आपका? फोर्स, वो थीटा एंगल पर काम कर रहा है। अगर यहाँ पे एक्स एक्सिस में काम करता तो इसका कोई कंपोनेंट नहीं होता, तब ये फार्मूला वैलिड हो जाता, डब्ल्यू बराबर एफ इंटू डी, कितना डिस्प्लेस हुआ। लेकिन यहाँ पे आपका क्या है, एफ थीटा एंगल पर काम कर रहा है। थीटा एंगल पर एफ आपका काम कर रहा है तो क्या हुआ, आफ्टर टाइम टी कुछ समय बाद यही बॉक्स आपका यहाँ तक आ गया और पूरा डिस्प्लेसमेंट कितना है, स्मॉल डी, हमने यहाँ पे लिखा है स्मॉल डी। अब चूंकि मोशन के लिए एफ कॉस थीटा ही रिस्पॉन्सिबल है, एफ कॉस थीटा के कारण ही बॉक्स मूव कर रहा है, एफ कॉस थीटा के कारण ही बॉक्स डिस्प्लेस हो रहा है, एफ साइन थीटा का इसके डिस्प्लेसमेंट में कोई योगदान नहीं है। तो एफ साइन थीटा को क्या करेंगे हम, एलिमिनेट कर देंगे, सिर्फ क्या लेंगे, एफ कॉस थीटा। अब यहाँ पे एफ नहीं लेंगे, अब एफ का कंपोनेंट लेंगे। तो फोर्स का आप कंपोनेंट क्या हो गया, एफ कॉस थीटा। तो हमने फोर्स का कंपोनेंट लिख दिया F cos theta into displacement क्या है, स्मॉल डी। तो जब कोई फोर्स थीटा एंगल पर काम करे तो वहां के लिए फार्मूला क्या बनता है, डब्ल्यू बराबर F cos theta into small D.
शार्ट में आप एफ डी कास थीटा कह देते हैं, जो कि गलत है। एफ डी कास थीटा सही नहीं कहने में, तो F cos theta into D कहेंगे। क्यों? क्योंकि एफ कास थीटा है फोर्स का कंपोनेंट है। अगर आप एफ डी कास थीटा कहेंगे तो इसका मतलब D cos theta, cos theta D के साथ लगा है, तो ऐसा लगेगा कि ये डिस्प्लेसमेंट का कंपोनेंट है, तो कहना गलत है। तो हम क्या कहेंगे, W is equal to F cos theta into D. ये आपका वर्क का फार्मूला हो गया जब आपका फोर्स थीटा एंगल पर काम करे। अभी हमने पीछे चर्चा किया था टाइप्स ऑफ वर्क की, तो यहाँ भी थीटा के एंगल के साथ हम चर्चा करेंगे। तो कितने प्रकार के वर्क हुए? तीन प्रकार के। There are three types of work, एक पॉजिटिव वर्क, एक नेगेटिव वर्क, एक जीरो वर्क। तो पहला केस हमने लिखा, फार्मूला लिखा, थीटा एंगल पर आपका फोर्स काम कर रहा है तो W is equal to F cos theta into small D. Cos theta, जब थीटा की वैल्यू जीरो हो जाएगी, जब थीटा की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो कास जीरो का मान कितना होता है? वन, तो ए हो गया वन, तो W बराबर क्या मिल गया? एफ इंटू डी। ये आपका मैक्सिमम वर्क मिला। अगर theta is equal to one eighty degree हो जाए, अगर theta is equal to one eighty degree हो जाएगा तो कास वन एट्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है? Minus one. Cos one eighty degree की वैल्यू कितनी है? Minus one. तो W is equal to क्या हो जाएगा? F, F cos one eighty degree into small D. तो कास वन एट्टी डिग्री का स्थान पे क्या हो गया? माइनस वन। तो W is equal to क्या हो गया? माइनस एफ इंटू डी। ये आपका मिल गया नेगेटिव वर्क। अगर थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो जाए तो W is equal to क्या हो जाएगा? F cos 90 into small D. Cos 90 की वैल्यू कितनी होती है? जीरो। कास 90 की वैल्यू जीरो होने की वजह से W बराबर जीरो, वर्क आपका जीरो है। फिर इसका एक एग्जाम्पल बहुत फेमस है। अगर कोई कुली एक बॉक्स अपने सर पर रखकर परपेंडिकुलर यानी वाई एक्सिस में सीढ़ी चढ़ रहा है तो उसके द्वारा किया गया कार्य शून्य होगा, क्योंकि जो F है वो कितना है? 90 डिग्री है। जो फोर्स लग रहा है वो 90 डिग्री होने की वजह से जो आपका वर्क है वो शून्य हो जाएगा। दूसरा, अगर कोई कुली एक बॉक्स अपने सर पर रखकर प्लेटफॉर्म पर खड़ा है तो उसके द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? शून्य। भले ही वह पसीने से तरबतर हो जाए, इससे नहीं मतलब है। तो यहाँ पे जो कास का एंगल था वो 90 डिग्री होने की वजह से उस कुली के द्वारा किया गया कार्य कितना हो गया? जीरो, शून्य हो गया।
तो वर्क की यूनिट हमने क्या देखा? जूल। अब आते हैं हम पावर। पावर को हम सामर्थ्य भी कहते हैं या शक्ति भी कहते हैं। तो पावर की अगर हम डिफिनीशन देखने, देखें तो क्या होगा? Power is equal to rate of doing work is known as power. Rate of doing work is known as power. यानी कितना कार्य कितने समय में हो रहा है उसी का जो रेशियो है वही आपका पावर है। ऐसा भी कह सकते हैं ratio between work and time is known as power. Work और टाइम का जो अनुपात है वही तो पावर है। या ऐसे भी कह सकते हैं when work is done in one second then, then this is known as power. यानी अगर आपका वर्क एक सेकंड में हो रहा है, जितना वर्क एक सेकंड में हो रहा है, अगर टी बराबर वन सेकंड ले लें तो जितना वर्क होगा वही पावर के बराबर हो जाएगा। तो पी बराबर हमें क्या मिला? W by T. Power is equal to work upon time, सीधा से पावर is equal to क्या? Work upon time. अब यहाँ पे ध्यान देंगे, अगर कोई व्यक्ति या कोई मशीन, कोई व्यक्ति कोई मशीन, चाहे जो आप ले लीजिए, ज्यादा कार्य कम समय में कर रहा है तो पावर क्या होगी? ज्यादा होगी। यहाँ पे देखिए पावर का वर्क से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेकिन टाइम से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर टाइम ज्यादा होगा तो पावर कम होगी और टाइम कम होगा तो पावर ज्यादा होगी। यानी अगर टाइम इंक्रीज होगा तो पावर डिक्रीज होगी और अगर टाइम डिक्रीज होगा तो पावर इंक्रीज होगी। दूसरा, अगर वर्क इंक्रीज होगा तब भी पावर इंक्रीज होगा और वर्क डिक्रीज होगा तब भी पावर डिक्रीज होगा। तो यहाँ पे हम दोनों का रिलेशन ले रहे हैं। क्या कर रहे हैं? अब यहाँ पे वर्क को हम इंक्रीज कर रहे हैं, टाइम को डिक्रीज कर रहे हैं, तो पावर आपकी क्या होगी? इंक्रीज हो गई। वर्क को हम डिक्रीज कर रहे हैं, पावर को इंक्रीज कर रहे हैं, अगर ये ज्यादा होगा तो पावर आपकी क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। यानी कोई व्यक्ति ज्यादा काम कम समय में करता है तो उसकी सामर्थ्य ज्यादा होती है। कोई व्यक्ति कम काम ज्यादा समय में करता है तो उसकी पावर कम होगी। पावर क्या है? एक स्केलर क्वांटिटी है। Power is a scalar quantity, अदिश राशि है। पावर को रिप्रेजेंट करने के लिए सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए, डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती। ऐसे फिजिकल क्वांटिटी जिनको रिप्रेजेंट करने के लिए सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए वो क्या होते हैं? Scalar quantity. Those physical quantity which have only magnitude is known as scalar. अगर हम पावर के यूनिट की बात करें तो यूनिट के लिए हम फार्मूला लिखते हैं। तो unit of power is equal to work क्या हो गया? वर्क की यूनिट जूल और टाइम का सेकंड, यानी unit of power joule per second, joule by second. इसी जूल बाय सेकंड को हम वाट के नाम से जानते हैं। पावर की एमकेएस सिस्टम में जो यूनिट है वो जूल पर सेकंड है।
इसी जूल पर सेकेंड को हम क्या कहते हैं? वाट। यानी एक वाट बराबर वन जूल पर वन सेकेंड। अगर एक वाट की आप डिफिनीशन देना चाहें, when a one joule work done in one second then power is known as one watt. Watt क्या है? पावर की यूनिट है। वाट क्या है? पावर का मात्रक है। एक वाट बराबर one joule by one second. यहाँ पे डिफिनीशन हम देखेंगे, one watt, when one joule work done in one second then power is known as one watt. अब बात करते हैं हम एनर्जी की। एनर्जी मीन्स ऊर्जा। एनर्जी की अगर हम डिफिनीशन देखें तो capacity of doing work is called energy, या capacity of doing work is known as energy. Energy का हमने एग्जांपल यहाँ पे लिखा है, mechanical energy, solar energy, heat energy, light energy, और भी एनर्जी है, वाइब्रेशन एनर्जी, विंड एनर्जी। लेकिन हम यहाँ पे मेनली मैकेनिकल एनर्जी की चर्चा करेंगे। मैकेनिकल एनर्जी, यांत्रिक ऊर्जा। मैकेनिकल एनर्जी दो प्रकार के हैं, एक काइनेटिक एनर्जी है, दूसरी पोटेंशियल एनर्जी है। काइनेटिक यानी गतिज, काइनेटिक को हम क्या कहते हैं? गतिज। पोटेंशियल को क्या कहते हैं? स्थितिज। काइनेटिक एनर्जी मीन्स गतिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी मीन्स स्थितिज ऊर्जा। जब कोई वस्तु गति की अवस्था में होगी तो काइनेटिक एनर्जी आएगी, जब कोई वस्तु विराम की अवस्था में होगी तो पोटेंशियल एनर्जी आएगी। तो काइनेटिक एनर्जी कब आएगी? It comes due to motion of an object. जब कोई ऑब्जेक्ट मोशन की स्टेट में होता है, गति की स्टेट में होता है, तो काइनेटिक एनर्जी मिलती है। आपको पता है कि जितनी भी वस्तुएँ हैं वो या तो गति की अवस्था में होती हैं या तो विराम की अवस्था में होती हैं, यानी उस ऑब्जेक्ट की या तो काइनेटिक एनर्जी होगी या तो पोटेंशियल एनर्जी होगी। ये जो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी है आपस में कन्वर्टेबल हैं। काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल में कन्वर्ट होती रहती है और पोटेंशियल काइनेटिक में कन्वर्ट होती रहती है। जैसे मान लीजिए एक गेंद है, फुटबॉल है, गार्डन में रखी हुई है, जब तक वो स्थिर अवस्था में है तब तक तो उसमें पोटेंशियल एनर्जी है। आपने पैर से किक मार दिया तो गति की स्थिति में आ गई, तो ऐसी स्थिति में उसमें काइनेटिक एनर्जी आ गई। फिर जब आपका फोर्स रिड्यूस हो गया, फिर वो विराम की अवस्था में आ गई, रेस्ट में आ गई, तो फिर उसके पास पोटेंशियल एनर्जी आ गई। इसका मतलब जो पोटेंशियल एनर्जी है और जो काइनेटिक एनर्जी है आपस में क्या है? कन्वर्टेबल में है, आपस में कन्वर्ट होती रहती है। काइनेटिक एनर्जी को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, के बराबर one by two M V square. ये काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला होता है। के बराबर क्या हुआ? Half M we square. चूंकि एनर्जी है इसलिए इसकी यूनिट जूल होती है। एनर्जी जितनी भी प्रकार की है, ये मैकेनिकल एनर्जी की हम मेनली बात कर रहे हैं, तो उसकी यूनिट क्या है? जूल।
अब यहाँ पे हमने दिखाया है नोटेशन की मीनिंग। के क्या है? काइनेटिक एनर्जी। एम क्या है? मास ऑफ ऑब्जेक्ट। We क्या है? Velocity of object. Potential energy, it comes due to its rest state. अगर कोई वस्तु विराम की अवस्था में है, रेस्ट की अवस्था में है, तो उसमें कौन सी एनर्जी रहेगी? Potential energy. It is denoted by U R P. Potential energy को यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं और पी से भी रिप्रेजेंट करते हैं। फार्मूला यहाँ पे लिखा गया यू बराबर एम जी एच। एम क्या है? ऑब्जेक्ट का द्रव्यमान यानी मास। जी क्या है? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी ग्रेविटी की वैल्यू। और एच क्या है? Height of object from surface. Surface से कितनी ऊंचाई पर आपकी ऑब्जेक्ट है वही क्या है? Small h. तो यू बराबर क्या हो गया formula? M G H. U क्या है? Potential energy. P से भी आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, पी बराबर एम जी एच। यू क्या है? पोटेंशियल एनर्जी। एम क्या है? मास ऑफ ऑब्जेक्ट। जी क्या है? ग्रेविटी। और एच क्या है? Height of object from surface. यानी अर्थ के सरफेस से कितनी ऊंचाई पर आपका ऑब्जेक्ट है वो क्या है? Small h. तो यहाँ पे हमारा फार्मूला मिला यू बराबर एम जी एच। यू बराबर M G H potential energy का फार्मूला।